आज मैं आपको सारे सवालों के जवाब दे देना चाहती हूँ।
Bye Prince.
Prince hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, बिल्कुल मस्त होंगे। और इस टाइम सुबह का टाइम है। एक्चुअली मैं रूम ठीक कर रही थी तो मैंने सोचा कि यहीं ब्लॉग स्टार्ट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे अभी नौ बज रहे हैं। मैंने सुबह ही नहा धोआ लिया था क्योंकि शिवरात्रि का पारण था तो वो मैंने कर लिया। और उसके बाद से अब आई हूँ रूम ठीक करने के लिए क्योंकि बाबू और परी आपको पता है ना कि लेट तक सोते हैं। और परी एक्चुअली दिन में थोड़ा भी नहीं सोती है तो उसको मैं सोने देती हूँ थोड़ा कि वो जब तक सो रही है तब तक सोते रहे। तो एक्चुअली वो साढ़े सात में बिल्कुल उठ जाती है क्योंकि अगर बहुत लेट करेगी ना तो फिर उसके पापा ऑफ़िस जाने लगते हैं। तो उस टाइम पे उसे लगता है कि अरे पापा जाने वाले हैं और मेरे से बात भी नहीं हुई बहुत ज़्यादा। तो ऐसा करके है, बच्चों का होता है, सब बच्चों का होता है, पापा से लगाव होता है, मम्मी से लगाव होता है। तो जो लोग ऑफ़िस जाते हैं ना तो उनसे बच्चों को थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है एक्चुअली। आपके घर में भी होगा शायद, ऐसा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और बेटियाँ जो होती है ना, मोस्टली अपने पापा की प्रिंसेस होती हैं। तो बेटियाँ अक्सर अपने पापा से बहुत ही ज़्यादा लगाव होता है उनको, तो वैसे ही यहाँ पे भी है। परी और उसके पापा का कॉम्बिनेशन जो है ना वो बहुत ज़्यादा है। अगर कोई भी चीज़ होती है ना तो फिर फ़ोन करके या व्हाट्सअप पे भेजती है कि मैंने ये बनाया है, वो बनाया है, इस तरह से करके। और बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट है अपने पापा से उसको। तो चलिए फटाफट से मैं सबसे पहले रूम ठीक कर लेती हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ। और बहुत सारी बातें करनी है आज, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल बात आपको बतानी है। तो चलिए सबसे पहले ये सब काम अपना ख़त्म करती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ।
और आज मैंने बनाई है भिंडी की सब्ज़ी और मैंने छौंक लगाया है मिर्चा से और जीरा से और प्याज एक मैंने डाला है और भिंडी को देखिए मैंने कट करके रखा हुआ है। तो भिंडी को मैं छौंक दे रही हूँ और इसी की सब्ज़ी आज बना रही हूँ मैं। और ये लसलस हो जाता है ना जब भिंडी तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए इसको मैं खोल के बनाऊँगी आज। और आपको मैं दिखाऊँगी कि किस तरह से बनाइए कि बिल्कुल लसलसा नहीं हो, क्योंकि लसलसा हो जाता है तो खाने में मज़ा नहीं आता है। और थोड़ी देर के बाद मैंने जब फ्राई कर लिया है दो मिनट, उसके बाद मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ और नमक अपने स्वाद के अनुसार डालना है। और इसके बाद बस खुला ही छोड़ देना है, बट इसके बाद मैं एक बार बस ढकूँगी क्योंकि थोड़ा सा जो सींचना होता है ना वो हो जाए, सब्ज़ी पक जाए अच्छे से। और यहाँ पे पूरा फैला के ही भिंडी को छोड़ना है ताकि वो बिल्कुल नीचे से अच्छे तरीके से फ्राई हो सके। और इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डलता है क्योंकि जब भिंडी में ऑयल ज़्यादा रहेगा अच्छे से तो थोड़ा कुरकुरा सा होगा और अच्छा लगता है टेस्ट। और यहाँ पे देखिए मेरी भिंडी की सब्ज़ी में मैंने अब तक इसमें हल्दी नहीं डाला था, अभी अभी मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ।
और हल्दी डालने के बाद से मैं एक बार इसको ढक दूँगी और बस दो मिनट के लिए, मतलब कुछ मिनट के लिए नहीं, आप देखिए कि आपकी सब्ज़ी नीचे से पकड़ ना ले। और थोड़ी देर में ही खोल दिया है मैंने। उसके बाद देखिए कुछ इस तरह से सब्ज़ी दिख रही है। आधी से अधिक सब्ज़ी मेरी पक चुकी है, लेकिन इसको खोल के मैं थोड़ा सा तेज़ आंच पे ही रखूँगी ताकि ये अच्छे से पूरा फ्राई हो जाए और इसका कलर जो है ना वो आ जाए। तो देखिए यहाँ पे सब्ज़ी बिल्कुल मेरी तैयार हो चुकी है अब, और सब्ज़ी देखिए कितनी अच्छी लग रही है और लसलसी भी बिल्कुल नहीं हुई है। बहुत सारे लोग ना बिना प्याज के भी बनाते हैं भिंडी की सब्ज़ी ताकि बिल्कुल भी लसलसी ना हो और वो भी टेस्ट में अच्छी लगती है, लेकिन प्याज वाली सब्ज़ी थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए मैं प्याज वाली बनाती हूँ। और ये सब्ज़ी बिल्कुल भी तैयार हो चुकी है। आप कैसे बनाते हैं आप भी ज़रूर कमेंट करके बताइए। और उसके बाद से मैंने अपने हस्बैंड का लंच लगा दिया है। लंच में मैंने सारी चीज़ें दे दी हैं, उनका लंच बिल्कुल मैंने तैयार कर दिया है। इसको मैं उनके बैग में रख दे रही हूँ और उसके बाद से ये जा रहे हैं ऑफिस।
वॉच दीजिए वॉच लाई प्रिंसू वॉच ना वॉच बाबू पहन लिया है पापा को वॉच दीजिए।
वॉच दीजिए
वाह कितना अच्छा है।
<laughs> और पापा को टाटा कर दीजिए, पापा ऑफिस जा रहे हैं ना, टाटा कर दीजिए।
बाय
Bye bye.
Bye Prinsu.
Prince को टाटा कर दीजिए।
बाय बाय मम्मा, बाय बाय पापा,
बाय
टाटा।
बाय बाय।
बाय।
और परी भी बाय बाय कर रही है।
हाँ, प्रिंस को मैं सिखाई हूँ।
<laughs> यहाँ पे मैं बना रही हूँ लेमन टी, क्योंकि मेरे यहाँ पे कुछ गेस्ट आए हुए हैं तो उन्होंने कहा कि वो लेमन टी ही पियेंगे, तो मैंने सोचा कि सबके लिए यही चलो बना देते हैं। तो यहाँ पे मेरी टी बन चुकी है। लास्ट में मैं नींबू इसमें ऐड कर रही हूँ और साथ में स्नैक्स भी मैं लगा दे रही हूँ। और उसके बाद से मैं तीन कप ये चाय बना रही हूँ। वैसे ये ज़्यादा दिख रही है, ज़्यादा ही मैंने बनाया हुआ है, सोचा कि मैं भी पी लूँगी, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मैं पी पाऊँगी क्योंकि मुझे अच्छी नहीं लगती है और मैं उतना पीना भी नहीं चाहती हूँ। और यहाँ पे मेरी चाय बन चुकी है, मैं चाय को निकाल रही हूँ, साथ में स्नैक्स वगैरह सब कुछ निकाल दे रही हूँ। और आप में से कौन-कौन लोग हैं जो लेमन टी पसंद करते हैं, ज़रूर बताइएगा एक बार मुझे। और वैसे मुझे तो उतना पसंद नहीं है, हाँ कभी-कभार चल जाता है वैसे। और यहाँ पे देखिए पूरा स्नैक्स मेरा लग चुका है।
परी ट्यूशन से आई है अभी अभी। अब परी को क्या मिला है?
स्माइली।
एक्चुअली इसने आते ही बताया कि मुझे स्माइली मिला है।
मैं मैं अच्छा पढ़ी थी सब कुछ हर तो मैं, और आज मुझे मैम की है कि आज चॉकलेट मिलेगा हमें।
वाह, कल अगर परी अच्छे से लिख के जाएगी ना तो इसको चॉकलेट मिलेगी और इसको स्माइली मिली है।
कौन सा? कौन?
दिखा दीजिए smiley. This is the smiley. Pari is doing hard work.
A, उल्टा मम्मा ऐसे, मम्मा ऐसे उल्टा है, ऐसे करोगे ना सीधा
Okay, time time से पढ़ती है, अपना होमवर्क करती है, सब कुछ करती है परी। तो सीधा है, हाँ ऐसे सीधा है। देखिए स्माइली मिली है। ओके, परी को ना सब लोगों ने गुड लक भी बोला है कि परी बहुत अच्छा पढ़ाई कर रही है, ऐसे ही कीप इट अप, मतलब ऐसे ही पढ़ते रहो, अच्छे रहो, ठीक है? चलिए जाइए।
आज मुझे दादा का नहीं मिला है तो टू टाइम्स।
और इस टाइम पे मैं आपसे कुछ इम्पोर्टेंट बात करना चाहती हूँ, इसलिए यहाँ पे बैठी हुई हूँ। और आपको टाइटल से मालूम चल गया होगा कि मैं आपसे क्या बात करना चाहती हूँ, आप लोगों को क्या बताना चाहती हूँ। तो गाइज़ आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स हैं कि आपके हस्बैंड क्या करते हैं, बहुत सारे लोगों के ये भी कमेंट्स हैं कि क्या आपके हस्बैंड गवर्नमेंट जॉब करते हैं, क्या आपके हस्बैंड प्राइवेट जॉब करते हैं, कहाँ पे जॉब करते हैं, कहाँ रहते हैं आप लोग। तो ये जो क्वेश्चन है ना, बहुत सारे क्वेश्चन है, बहुत टाइम से ये क्वेश्चंस आ रहे थे, लेकिन मैं आंसर करने का सोच रही थी पर वीडियो उस पर नहीं कर पा रही थी, सारे सवालों के जवाब नहीं दे पा रही थी। किसी किसी को कमेंट्स में मैंने लिखा भी है, किसी किसी को दिया है, पर सारे लोगों के जवाब दे पाना ना मुश्किल हो रहा था, इसलिए आज मैं आपको सारे सवालों के जवाब दे देना चाहती हूँ। तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम लोग बेंगलोर में रहते हैं। एक्चुअली मेरे हस्बैंड की एजुकेशन जो है ना, वो बेंगलोर से ही हुई थी और उसके बाद वो यहीं पे जॉब कर रहे हैं। तो हम लोग बेंगलोर में रहते हैं, वो बेंगलोर में ही जॉब करते हैं। और कौन सी जॉब करते हैं, प्राइवेट या सरकारी जॉब करते हैं? तो मेरे हस्बैंड सरकारी जॉब नहीं करते हैं, वो प्राइवेट जॉब करते हैं। वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं और बेंगलोर में ही काम करते हैं। बहुत सारे लोग ना बेंगलोर से भी हैं जो लोग पूछते हैं कि मैं आ, मैं भी बेंगलोर में हूँ, मैं भी बेंगलोर में हूँ। मैंने कई जगह के ना वीडियो शेयर भी किए थे। अगर कहीं जाती हूँ आसपास तो वहाँ के वीडियोस अक्सर मैं थोड़ा बहुत शेयर करती हूँ। तो बहुत सारे लोगों ने ना मतलब उसको गेस करके बोला था कि ये ये वाली जगह है या फिर ये वाली जगह है, तो मैंने उसमें कमेंट में लिखा भी है कि हाँ वही जगह है, ऐसा करके। तो जो लोग यहाँ पे रहते हैं उन्हें पता होगा सारी चीज़ें यहाँ की, तो वो लोग कमेंट्स वगैरह करते हैं, तो मैं उसमें हाँ या ना जो भी होता है वो मैं लिख देती हूँ। और बहुत सारे लोगों के जवाब मैंने उसमें दिए भी हुए हैं। और इस टाइम पे शाम का समय हो चुका है और बाबू और परी को थोड़ा सा बाहर वॉक करना है, क्योंकि बहुत दिन हो जा रहे हैं और ये लोग कहीं जा नहीं पा रहे हैं।